बीस हज़ार के नीचे कोई फ़ोन आप लेने जाते हैं मार्केट में तो आपका जो माथा है वो घूमने लगता है, क्योंकि काफ़ी सारे फ़ोन आ गए हैं मार्केट में, तो कन्फ्यूज़न भी काफ़ी सारे आ गए हैं। डोंट वरी, क्योंकि मैं इस वीडियो में बताने वाला हूं टॉप थ्री ऐसे बेस्ट फ़ोन जो आपके हर क्षेत्र के लिए परफेक्ट होगा, like camera, display, PUBG, gaming वगैरह सारा कुछ के लिए एक परफेक्ट फ़ोन होने वाला है। नंबर थ्री से हम लोग जानेंगे ताकि आप फुल वीडियो वॉच करेंगे। तो नंबर थ्री पे जो फ़ोन है वो है मोटो जी सिक्सटी। अगर इसके स्पेक्स की बात करूँ तो डिस्प्ले आपको 6.8 इंच का देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है एंड आपको स्नैपड्रैगन सात सौ बत्तीस जी यूज किया गया मिलता है। सिक्स जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज देखने को मिलता है। छः हज़ार एम एच के बैटरी के साथ आपको 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है एंड 8 मेगापिक्सल का एक डेप्थ एंड 2 मेगापिक्सल का एक माइक्रो लेंस देखने को मिल जाता है। 32 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट वाला कैमरा देखने को मिल जाएगा। अगर इसके प्राइस की बात करूँ तो सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया देखने को मिल जाता है। Redmi Note 10 Pro Max, अब आप बोलिएगा आप मोटो को भी तो रख सकते थे दो नंबर पे, तो इसका भी कोई कारण है, इसलिए मैं इसको दो नंबर पे रखा हूँ, तो वो लास्ट में हम लोग डिस्कस कर लेंगे। तो इसके अगर स्पेक्स की बात करें तो आपको डिस्प्ले 6.67 इंच के F H D plus plus AMOLED display देखने को मिलता है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ आपको क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सात सौ बत्तीस जी यूज किया गया देखने को मिलता है एंड छः जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज। और कैमरे की अगर बात करूँ तो 108 मेगापिक्सल का मेन कैमरा एंड प्लस में बात करें 8 मेगापिक्सल का प्लस 5 मेगापिक्सल का एक डेप्थ कैमरा और माइक्रो लेंस 2 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाता है। 16 मेगापिक्सल का फ्रंट वाला कैमरा मिल जाता है। एंड अगर इसके प्राइस की अगर बात करूँ तो उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया देखने को मिलता है। आप चाहे तो Redmi Note 10 भी इसमें परचेज कर सकते हो, ये बजट के हिसाब से दोनों अलग-अलग प्राइजेस में है। बीस हज़ार के नीचे सबसे अगर बेस्ट फ़ोन की बात करूँ तो एक नंबर की बात करूँ तो किसी भी यूट्यूबर से आप पूछ लीजिएगा तो वो बोलेगा पोको एक्स थ्री प्रो। इसका जो प्रोसेसर है वो बहुत अच्छा मेरे को लगा, इसलिए मैं इसको एक नंबर पे रखा हूँ। अगर आपको कुछ भी चाहिए गेमिंग के मामले में अगर चाहिए तो ये one of the best phone under twenty thousand आपको देखने को यही मिलेगा, पोको एक्स थ्री प्रो। तो चलिए फटाफट से इसका स्पेक्स जान लेते हैं। 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस, इसमें एमोलेड दे देता तो बहुत अच्छा रहता। स्नैपड्रैगन 860 यूज किया गया है। रैम की बात करें तो छः जी बी रैम के साथ एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 megapixel and two two megapixel का एक माइक्रो लेंस एंड एक डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। 20 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिलता है। एंड प्राइस की अगर बात करूँ तो अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपया में आपको ये फ़ोन मिल जाएगा। तो मैंने मोटो को सेकेंड नंबर पे क्यों नहीं रखा, तो इसका कारण क्या, उसमें जो है एमोलेड डिस्प्ले नहीं दिया हुआ है। अगर एमोलेड डिस्प्ले उसमें रहता तो Redmi Note 10 Pro Max से प्राइस में भी वो थोड़ा कम है एंड इसको सेकेंड नंबर में रखने में कोई दिक्कत नहीं होता, सारे स्पेक्स उससे मिलते जुलते हैं, तो यही कारण था। And Poco A X three जो है, एक्स थ्री प्रो, वो तो एक नंबर पे ही रहने वाला है। वीडियो कैसा लगा ये ज़रूर बताइएगा और हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हमारे चैनल के नीचे जो बेल नोटिफिकेशन ऑन करने का आएगा आपके सामने वो ज़रूर से ज़रूर ऑन कर लीजिएगा एंड लाइक कमेंट ज़रूर कीजिएगा, फीडबैक ज़रूर अपना दीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो में कुछ अच्छा करके आप लोगों के सामने रखूँ। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।